नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा कि US dollar दुनिया में वैश्विक व्यापार की मुद्रा कैसे बनी, क्यों कच्चे तेल का सारा व्यापार डॉलर से होता है, दुनिया के ज्यादातर देश अपना फॉरेन Currency रिजर्व भी डॉलर में ही रखते हैं, इसके पीछे रीजन क्या है, इतिहास क्या है। आगे बढ़ने से पहले pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो इन्हें लाइक भी जरूर कीजिए और टेलीग्राम चैनल से मेरे लेक्चर्स के अपडेट्स आपको मिल जाएंगे। आज से लगभग पांच सौ हजार साल पहले, I am talking about the middle ages, उस समय दुनिया का ज्यादातर व्यापार सोने के या चांदी के सिक्कों के माध्यम से होता था। Gold was the most preferred form of currency. अब मैं उससे पीछे के इतिहास में नहीं जा रहा हूं क्योंकि पहले कौड़ियों का भी इस्तेमाल होता था, अन्य धातुओं का भी इस्तेमाल हुआ, लेकिन जो मेजॉरिटी कॉइन्स हैं वो गोल्ड के इस्तेमाल होते थे हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन के लिए। तो हिस्टोरिकली गोल्ड पैसे के रूप में इस्तेमाल होता आया है। It was a medium of exchange in which people traded. और ये बात मैं बहुत चार पांच छह हजार साल पहले की नहीं कर रहा हूं, I am talking about the last one thousand years primarily. इसी सोने के सिक्कों से लोग सामान खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, लेकिन गोल्ड के साथ कुछ रिस्क भी रहते हैं। प्राइमरीली ये रिस्क था कि एक तो उसका वजन ज्यादा होता है, कोई भी धातु है तो उसको इधर से उधर ट्रांसपोर्ट करना मुश्किल है। सेकंड, अगर आपसे किसी ने गोल्ड को छीन लिया तो आपके पास कुछ नहीं बचेगा। वो व्यक्ति यानी कि चोर, डकैत जो भी है, वो उस सोने को ले जाकर कहीं पर भी बेचकर पैसे इस्तेमाल कर सकता है या फिर उसका उपयोग कर सकता है। तो कुछ समय अंतराल में लोगों ने गोल्ड की बजाय पेपर का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अब फिएट मनी, जैसे कि आज पैसा इस्तेमाल होता है, वो एक कागज के ऊपर लिखा है सरकार ने सौ, तो आप उसे मान रहे हैं सौ रुपए का है। अगर किसी नोट पर लिखा है पांच सौ तो आप उसे पांच सौ का मान रहे हैं। लेकिन ये फिएट Currency से पहले एक और चलन में Currency आती थी जो आज के चेक की तरह है, something like a cheque of today. ये पेपर Currency कुछ इस प्रकार से काम करती थी, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि आप कैलकाटा शहर में रहने वाले एक व्यापारी हैं और मद्रास शहर में जाकर आपको पैसे की आवश्यकता पड़ेगी। अब ये पुराने नाम इस्तेमाल कर रहा हूं because I am talking about some time around one fifty two hundred years back. तो लेट्स से कि आप कलकत्ता शहर से निकले, लेकिन आपको खतरा है कि रास्ते में कोई सोने के सिक्के आपसे लूट लेगा, तो आप क्या करेंगे, कैलकाटा में किसी एक बड़े व्यापारी से जो इस प्रकार का काम करता है उसके पास जाकर कहेंगे कि ये लो मेरे सौ सोने के सिक्के और मुझे आप एक कागज पर लिख कर दे दो कि आपने सौ सिक्के मुझसे रिसीव किए हैं और इस नोट पर आपका साइन होगा। ये नोट या फिर ये कागज आपको जाकर मद्रास में इसी व्यापारी के किसी एसोसिएट को, जिनका शॉप या जिनका ऑफिस मद्रास में भी होगा, उन्हें दिखाना है और वहां पर यह कागज दिखाने पर आपको हंड्रेड कॉइन्स दे दिए जाएंगे। So it was something like a bank, लेकिन ये व्यवस्था बैंक के अलावा दूसरे बड़े व्यापारी भी यूज करते थे। धीरे धीरे बैंकों ने ही इसको प्रचलन में लाया। यूएसए में ये सिस्टम नाइनटीन सेंचुरी में बहुत पॉपुलर हो गया था और कहीं ना कहीं यही नोट आज एक Currency नोट के रूप में हमें देखने को मिलता है। तो जहां पर साइन होता है सेंट्रल बैंकर का, यानी कि भारत के अंदर उस रिजर्व, उस नोट को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जारी करता है और उस पर यही तो लिखा हुआ है, I promise to pay the bearer, ऐसा कुछ लिखा रहता है, उस पर देखिएगा, पढ़िएगा। वो वर्डिंग्स इसी नाइनटीन सेंचुरी ट्रेडिशन से आती हैं। तो कुल मिलाकर बैंक आपको एक कागज जारी कर रहा है, उस पर लिख रहा है ये सौ रुपए हैं और जिसको भी आप ये पैसे देंगे उसको आरबीआई वादा कर रहा है। तो आप जाकर एक किराने की दुकान पर सौ रुपए की दाल खरीद लेते हैं, तो आप मान लीजिए कि ए, आप किराने की दुकान पर गए और बी व्यक्ति को, दुकान वाले को आपने ये नोट दिया, तो आरबीआई ये वादा कर रहा है इस नोट के माध्यम से कि मैं बी को सौ रुपए दूंगा जब भी वो मेरे पास बैंक में ये पैसे लाकर देगा। लेकिन आज के समय में दुकान वाला आरबीआई के पास जाकर थोड़े ना कहेगा कि ये लो ये नोट और मुझे सौ रुपए दो, यही तो सौ रुपए है। लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। ये व्यक्ति यानी कि बी पहले के समय में बैंक के पास जाकर कहेगा कि अब मुझे इसके बदले में आप सोना दे दीजिए, क्योंकि इसके लिए अभी भी गोल्ड और इसके लिए अभी भी गोल्ड ही Currency है। ये तो बस बीच में एक ट्रांजैक्शन का जरिया था, ये कागज केवल ट्रांजैक्शन का जरिया है, इस पर एक बैंक ने लिख कर दे दिया है, तो इसीलिए उसको हम सौ रुपए के बराबर सोने की वैल्यू मान रहे हैं। तो पहले के समय में ये गोल्ड स्टैंडर्ड ही काम करता था, सभी व्यापारी बैंकों में जाकर गोल्ड विड्रॉ कर सकते थे इस Currency नोट को दिखाकर, और ये व्यवस्था नाइनटीन सेंचुरी से चली आ रही थी और वर्ल्ड वॉर वन तक ये काफी पॉपुलर थी। दुनिया की सारी Currency गोल्ड से डिफाइन होती थी। तो Currency की वैल्यू कैसे तय होगी? जो गोल्ड की कीमत है, उस समय जो मार्केट में गोल्ड की वैल्यू है उसके अनुसार Currency की वैल्यू होगी। तो यूएस का डॉलर और यूके का पाउंड आपस में कैसे ट्रेड करेंगे? जो गोल्ड का वर्ल्ड वाइड प्राइस है उसके बेसिस पर उनका एक्सचेंज चलता था, और सभी देश फ्री कन्वर्टेबिलिटी देते थे अपनी Currency की गोल्ड पर। तो इसका फायदा क्या रहता है, फिर से एग्जांपल से समझाता हूं। मान लीजिए आप बीसवीं सदी की शुरुआत में सन उन्नीस सौ दस में एक बहुत बड़े व्यापारी हैं और आपको न्यूयॉर्क शहर से लंदन में जाकर कुछ काम करना है। आप न्यूयॉर्क में जाएंगे गोल्ड को लेकर, लेट से कि आप एक किलोग्राम गोल्ड लेकर गए और आपने न्यूयॉर्क में अपने बैंक को ये गोल्ड दे दिया। बैंक उसके बदले में आपको एक नोट लिखा हुआ दे देगा कि हमें एक किलोग्राम सोना रिसीव हो गया है, तो या तो उसके बदले में आपको US dollar मिल जाएगा या फिर एक चिट्ठी मिल जाएगी, एक अगेन नोट मिल जाएगा जिस पे लिखा होगा कि एक ग्राम गोल्ड, एक किलोग्राम गोल्ड हमारे बैंक में जमा है। उसको लेकर आप जाएंगे लंदन में, लंदन के बैंक में या तो US dollar को एक्सचेंज करवा लिया जाएगा पाउंड में, और वो एक्सचेंज रेट तय होगी कि लंदन में सोने का रेट क्या है। अब मोस्टली बड़े-बड़े शहरों में सोने का रेट लगभग सेम ही चलता है, अभी भी दुनिया में मोस्टली गोल्ड का रेट बराबर ही है, थोड़ा बहुत वेरिएशन होता है, बहुत ड्रास्टिक वेरिएशन नहीं होता। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप उस नोट को, यानी कि जो वो प्रोमिसरी नोट दिया गया था, उसे लंदन के बैंक में देंगे और लंदन का बैंक आपको गोल्ड की वैल्यू के अनुसार, जो वहां पर गोल्ड की उस दिन वैल्यू है उसके अनुसार आपको पाउंड का पैसा दे देगा, या फिर आपको चाहिए तो गोल्ड भी दे देगा, अगर आपको गोल्ड चाहिए तो गोल्ड भी मिल जाएगा। इस तरह की व्यवस्था बनाई गई थी और ये काफी फायदेमंद थी। This was very good for everyone. लेकिन धीरे धीरे बीच में से गोल्ड गायब हो जाता है और केवल डॉलर रह जाता है। तो ये क्यों हुआ? ये होता है वर्ल्ड वॉर टू के बाद। द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने के बाद अमेरिका ने पूरी वैश्विक अर्थव्यवस्था को अपने कंट्रोल में लेने के लिए ब्रेटन वुड्स सिस्टम इजाद किया। वर्ल्ड वॉर समाप्त होने से पहले ये कॉन्फ्रेंस हो गई थी ब्रेटन वुड्स नाम की जगह पर यूनाइटेड स्टेट्स में, और इन्होंने दुनिया के सभी देशों को यह कहा कि आप सब डॉलर पर विश्वास जताओ और गोल्ड को भूल जाओ, कन्वर्टेबिलिटी दीजिए डॉलर को। इसका क्या मतलब है कि यूएस की मॉनेटरी अथॉरिटी ये गारंटी करेंगी कि जो भी डॉलर हमारे पास लेकर आएगा उसे हम सोने में बदल दे देंगे देंगे। तो मान लीजिए जर्मनी की सरकार, चलो जर्मनी गलत एग्जांपल ले लिया, मान लीजिए अर्जेंटीना की सरकार आकर यूएस ट्रेजरी को कहती है कि हमारे पास एक मिलियन डॉलर हैं, उसके बदले में सोना चाहिए तो वो सोना आपको मिल जाएगा। उस समय 35 डॉलर पर आउंस की रेट थी। आउंस क्या होता है, लगभग 35 आउंस एक किलोग्राम बनाते हैं, तो जो भी रेट है उस समय का कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो कुल मिलाकर यूएस सरकार ने कहा कि आप अगर डॉलर लेकर हमारे पास आए तो आपको हम गोल्ड दे देंगे बिना कोई सवाल पूछे, चाहे कोई भी हमारे पास डॉलर लेकर आता है उसे हम गोल्ड देंगे, लेकिन आप डॉलर में व्यापार करना शुरू कीजिए। और आईएमएफ मेंबर कंट्रीज को यह कमिट किया गया कि वो अपनी करेंसी को डॉलर्स में कन्वर्ट करना शुरू करें एट फिक्स प्राइसेस। यानी कि अगर अर्जेंटीना और ब्राजील को भी अपने देश के बीच में व्यापार करना है तो वो गोल्ड की कीमतों को स्टैंडर्ड ना माने, वो स्टैंडर्ड माने US dollar की कीमत को और उसके अनुसार व्यापार करें। तो ये आईएमएफ का सिस्टम यूएस के लिए काफी फायदेमंद था क्योंकि इससे डॉलर पर सभी देश निर्भर हो जाते हैं। तो दूसरे देशों ने अपनी करेंसी को गोल्ड से डी लिंक कर दिया। डी लिंक का मतलब होता है कि अब आपको गोल्ड अपने पास रखने की आवश्यकता नहीं है। डी लिंक करने का इंपॉर्टेंस क्या है, फिर से आप न्यूयॉर्क और लंदन वाले एग्जाम्पल से समझिए। जब आप न्यूयॉर्क के बैंक में जाकर गोल्ड दे रहे हैं तो बदले में इधर लंदन से अगर आपको गोल्ड लेना है तो इस बैंक के पास भी तो गोल्ड होना चाहिए। तो ऐसे कितने ही ट्रांजैक्शन हर रोज होते होंगे, तो इन सभी देशों को गोल्ड रखना जरूरी है। जितनी करेंसी उन्होंने अपने देश में चलन में रख रखी है उतना ही सोना उन्हें अपने लॉकर्स में रखना जरूरी है। तो यहाँ के जो सेंट्रल बैंक होंगे, लंदन के, न्यूयॉर्क के, ये सभी बड़े-बड़े बैंक ये सोना अपने पास रखेंगे। क्योंकि मान लीजिए कि अगर किसी व्यक्ति ने कहा कि मुझे डॉलर देकर गोल्ड चाहिए तो सरकार मना नहीं कर सकती, वो लीगली बाउंड है। अमेरिका में कानून था उस समय कि अगर आप डॉलर लेकर बैंक में आते हैं तो आपको गोल्ड मिल जाएगा उसका इक्विवेलेंट। तो इसीलिए इन सभी देशों को गोल्ड रखना पड़ता था, not just USA but even the other countries of the world. लेकिन जब अमेरिका ने इस बात की जिम्मेदारी ले ली कि गोल्ड हमसे ले लेना जब भी आपको चाहिए, आप डॉलर में व्यापार करो, तो सभी देशों को बड़ा फायदा होता है, उन्हें अब गोल्ड पे निर्भरता नहीं रखनी होगी। तो पहले एवरी डॉलर, एवरी रुपी और every pound that was printed, उसके पीछे एक गोल्ड का इक्विवेलेंट अमाउंट सरकारों के पास होता था। मान लीजिए कि कोई सरकार कहती है कि हमने 100 मिलियन डॉलर की करेंसी अपने देश में चलन में रखी है इस वक्त, तो उसके पास इतने ही 100 मिलियन डॉलर का सोना हमेशा रिजर्व में रहता था। लेकिन उसका नुकसान यह है कि आपको इतना सारा गोल्ड सिक्योरली रखना, हैंडल करना, ये सब ऑपरेशंस पैसे खर्च होते हैं इनमें, तो ये करना पड़ेगा। अमेरिका ने कहा कि गोल्ड आप मत रखो, गोल्ड हमें दे दो, आप केवल डॉलर के ऊपर व्यापार करो अपना। तो ये फिएट मनी की जो वैल्यू है वो पहले डॉलर के साथ लिंक थी, वो गोल्ड के साथ जो लिंक थी अब वो डॉलर के साथ लिंक हो गई है। अब हाइपोथेटिकली मान लीजिए किसी दिन किसी देश के सभी नागरिक अपने नोट लेकर बैंक में पहुंच गए और ये कहते हैं कि हमें तो सोना चाहिए, तो उस दिन उस सरकार का खजाना पूरा खाली हो जाएगा, उसे अपना सारा सोना अपने नागरिकों में या जो भी नोट लेकर आता है उसे बांटना पड़ेगा। तो धीरे-धीरे सरकारों को ये समझ में आने लगा कि ऐसी घटना कभी होगी नहीं, तो हमें इतना गोल्ड रखने की कोई आवश्यकता नहीं है। ऐसा जरूरी नहीं है कि हमारी इकोनॉमी में 100 मिलियन डॉलर अगर Currency चलन में है तो हम उतना ही सोना रखें। अगर हम 10 मिलियन डॉलर भी लेकर बैठे हैं सोने का इक्विवेलेंट तो भी हमारा काम चल जाएगा। अल्टीमेटली लोगों को सरकार पर भरोसा होना चाहिए कि हमारे नोट की वैल्यू है। जब तक वो कॉन्फिडेंस बना हुआ है तब तक हम कितना भी Currency छाप सकते हैं और सोना उतना रखना आवश्यक नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि सभी देशों के नागरिकों को अपने बैंक्स पर या अपनी सरकारों पर इतना भरोसा नहीं था। लेकिन उन सरकारों ने यह कहा कि हम पर नहीं है तो अमेरिका पे भरोसा कर लो, अमेरिका ने हमसे वादा किया है ब्रेटन वुड्स के अंदर और सोना आपको मिल जाएगा अल्टीमेटली। तो इसीलिए धीरे धीरे US dollar और पाउंड स्टर्लिंग जैसी करेंसीज ये ज्यादा चलन में आ जाती है। पहले पाउंड स्टर्लिंग भी था लेकिन उसके बाद डॉलर पूरी तरह से हावी हो गया। अब ये पूरी स्कीम बढ़िया चल रही थी 1971 तक, लेकिन 1971 आते आते अमेरिका को भी रियलाइज हुआ कि ये Currency जितना गोल्ड रखना आवश्यक नहीं है, क्योंकि कोई देश आकर हमें ये नहीं कहेगा कि सारे के सारे पैसे तुम रखो और हमें सोना दे दो। इसीलिए अमेरिका ने गोल्ड स्टैंडर्ड से अपने आप को हटा दिया। The US terminated convertibility of dollars into gold, और एक तरह से ब्रेटन वुड्स सिस्टम पर वो बैकआउट कर जाते हैं। अब डॉलर गोल्ड स्टैंडर्ड Currency नहीं है, it's just a standard currency. इसका मतलब समझ रहे हैं आप? अब कानूनी रूप से कोई भी यूएस का नागरिक 100 डॉलर का नोट लेकर जाएगा तो उसे 100 डॉलर के बदले में उतने का गोल्ड नहीं मिलेगा। और यहां से सरकारों का Currency प्रिंटिंग का और इन्फ्लेशन का खेल शुरू होता है। इन्फ्लेशन देखो पहले भी होता था, लेकिन यहां से अब बहुत तेजी से ग्रोथ होगी, there would be exponential growth, और डेट भी बढ़ेगा, इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा बहुत सारी साइकिल्स में, और सारी करेंसीज अब बन जाएंगी फ्री फ्लोटिंग। इसका क्या मतलब है? तो अब क्योंकि US dollar ने अपने आप को गोल्ड से डीलिंक कर दिया है, तो जो दूसरे देशों की Currency है वो भी फ्री हो गई है, उसका भी गोल्ड से अब कोई लेना देना नहीं है। लेकिन ये पूरा फैसला काफी रिस्की था, क्योंकि अगर गोल्ड कन्वर्टेबिलिटी आप दूसरे देशों को नहीं दे रहे हैं तो शायद अन्य देश डॉलर का इस्तेमाल करना बंद कर सकते थे, और ऐसा कई देशों ने कर भी दिया। भारत और सोवियत यूनियन ने उस समय रूपी और रूबल में ट्रेड करना शुरू कर दिया आपस में। तो इससे अमेरिका को यह डर लगता है कि शायद हमारा डॉलर स्टैंडर्ड Currency के रूप में दुनिया भर में इस्तेमाल अब नहीं होगा। और ये वही समय है 1973 में जब अरब स्टेट्स और इसराइल के बीच में एक युद्ध चल रहा था, और इस समय अरब देशों ने तेल की सप्लाई को रोक दिया ताकि पश्चिमी देशों पर, खास करके यूएस पर दबाव बने कि इसराइल का साथ मत दो। तो इसके कारण अरब स्टेट्स के पास एक बहुत अच्छी बार्गेनिंग चिप थी, उनका क्रूड ऑयल। होता यह है कि उस समय जो राष्ट्रपति थे यूएस के, निक्सन, ये सबसे पहले इन ऑयल रिच स्टेट्स को कन्विंस करते हैं कि आप अगर तेल का व्यापार डॉलर में करोगे तो पूरी दुनिया व्यापार को डॉलर में ही करेगी। So he convinced the OPEC countries via Saudi Arabia. Saudi Arabia को इन्होंने अपना बहुत अच्छा प्रगाढ़ पार्टनर बना दिया, स्ट्रॉन्ग पार्टनर बना दिया।
और उसके माध्यम से सभी ऑयल प्रोड्यूसिंग देशों को ये मनाया गया कि आप केवल डॉलर में ही अपने तेल को बेचिए। लेकिन सऊदी अरेबिया कहता है कि हम अगर अपना ऑयल डॉलर में बेचते हैं और हमें मिलता है जो ये डॉलर, उसका हम करेंगे क्या? आप तो कह रहे हो कि आप गोल्ड हमें दोगे ही नहीं, तो फिर इस डॉलर का लेकर हम क्या करें? कल को आपकी Currency अगर डी वैल्यू हो जाती है, नीचे चली जाती है, तो उससे हमें तो नुकसान हो जाएगा। तो यूएस कहता है कि आप चिंता मत कीजिए, हम करते हैं प्रबंध, आप अपना सारा डॉलर यूएस में इन्वेस्ट कीजिए, यहाँ पर बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स बनाइए, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स कीजिए, ज़मीनें खरीदिए, बिजनेसेस में पैसा लगाइए। और इसी के बाद से सऊदी अरेबिया का काफ़ी सारा पैसा यूएस की इंडस्ट्री और यूएस एसेट्स में आना शुरू होता है। इसको अक्सर न्यूज़ में पेट्रो डॉलर कहा जाता है क्योंकि ये पेट्रोल से कमाए गए डॉलर हैं या ऑयल से कमाए गए डॉलर हैं। और इस पूरे एग्रीमेंट के बदले में अमेरिका कहता है कि हम आपको बेचेंगे मिलिट्री एड एंड इक्विपमेंट और ये आपको पूरे मिडिल ईस्ट में सबसे ताकतवर देश बना देगा। तो आज यही हुआ है। सऊदी अरेबिया जो पहले इतना ताकतवर नहीं था, उसके पास कोई बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है अपार्ट फ्रॉम ऑयल, वो आज एक बहुत बड़ा मिलिट्री पावर है। It's a super power in the Middle East. कितने सारे युद्ध चल रहे हैं यमन वगैरह के साथ, ईरान के साथ उसका एक कोल्ड वॉर चल रहा है। तो सऊदी अरेबिया आज के समय गल्फ कंट्रीज का लीडर है, सबसे ज़्यादा मिलिट्री हार्डवेयर उसके पास है। और ये पूरी कहानी इस नाइनटीन सेवेंटीज़ के एग्रीमेंट से ही शुरू होती है। अगर आपके पास समय है तो ब्लूमबर्ग का ये काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, इस पर डिटेल्ड, इसको आप पढ़ सकते हैं। और सऊदीज का जो ये पैसा है, billions and billions of dollar जो इन्होंने अमेरिका में लगाया है, वो काफ़ी सेफ एंड सिक्योर है क्योंकि यूएसए एक बहुत ही स्टेबल कंट्री है। वहां पर कभी ऐसा गृह युद्ध हो गया या किसी ने हमला कर दिया, इस तरह की कंडीशंस नहीं होती हैं। So USA is a very stable economy जहां पर इन्वेस्टमेंट ग्रो ही करेगा, ये बात तो तय है। तो इसीलिए यूएस ट्रेजरी और अमेरिका के फाइनेंस, अ, जो मिनिस्टर्स हैं या फाइनेंस डिपार्टमेंट्स हैं, उन्होंने इनकी पूरी मदद करी कि आप ये सारा पैसा ऑयल सेल्स का यूएस में लगाइए। और यही कारण है कि आज दिन तक सऊदी अरेबिया अमेरिका को इतना ज़्यादा परेशान कर सकता है या ब्लैकमेल कर सकता है, क्योंकि देखिए अब इतना सारा पेट्रो डॉलर इन्होंने यूएस में लगा रखा है। अगर किसी दिन ये तय करते हैं कि हम हमारे इन्वेस्टमेंट्स बाहर निकाल रहे हैं, उदाहरण के तौर पे मान लीजिए आपने एक साल पहले कोई शेयर खरीदा और आज वो शेयर की कीमत बढ़ गई है, तो आप भी तो शेयर बेचकर फिर से पैसा ले लेते हैं अपने अकाउंट में। अगर इस तरह का काम सऊदी अरेबिया ने कर दिया तो यूएस की इकोनॉमी क्रैश कर सकती है, क्योंकि इनका इतना ज़्यादा पैसा लगा हुआ है कि ये यूएस इकोनॉमी को हिला देगा। 2016 में अमेरिका ने कोशिश करी थी 9/11 बिल पास करने की और ये सऊदी अरेबिया के दबाव में इसे पास ही नहीं कर पाए। अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मैंने pathfinder चैनल पर ही 9/11 के पीछे जो स्टोरी है पूरी वो कवर करी थी, उस लेक्चर को आप देखिए, आपको सब वहां पर जानकारी मिल जाएगी। तो कुल मिलाकर अमेरिका आज एक तरह से सऊदी अरेबिया को नाराज करना मोल नहीं, तो कुल मिलाकर अमेरिका सऊदी अरेबिया को नाराज करने का खतरा मोल नहीं ले सकता, because they have a great hold on US economy. और ये सारी बातें खुद यूएस की कई रिपोर्ट्स में, एफबीआई के डी क्लासिफाइड रिपोर्ट्स में हमें पता चलती हैं। 9/11 के हमलों में सऊदी अरेबिया का इतना बड़ा रोल था, लेकिन कहीं पर भी आज दिन तक सऊदी अरेबिया को ऑफिशियली चार्ज नहीं किया गया है, इंडाइट नहीं किया गया है, because of this reason. Now cut to 2022, Russia Ukraine युद्ध के बाद से अमेरिका की इकोनॉमी पर भी असर आया है। उसके पहले भी अमेरिका की इकोनॉमी इन्फ्लेशन में थी, अभी भी बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन बढ़ गया है, जिसके कारण डॉलर की कीमत कम होती जा रही है। जब भी किसी देश में इन्फ्लेशन होता है, मुद्रास्फीति की दर बढ़ जाती है, तो Currency की वैल्यू, कैश की वैल्यू कम हो जाती है। इसका नुकसान होता है उन लोगों को जिन्होंने डॉलर में इन्वेस्टमेंट्स कर रखे हैं, that is Saudi Arabia. इसी कारण से कुछ महीने पहले सऊदी अरेबिया ने कहा था कि हम चाइना के साथ जो व्यापार करेंगे वो करेंगे हम युआन में। इस तरह के एग्रीमेंट उन्होंने साइन करने की बातें करी है और अमेरिका इससे काफ़ी नाराज़ है। लेकिन ये दुनिया के लिए एक बहुत सुनहरा मौका है कि इस समय वो डॉलर से दूर शिफ्ट हो सकते हैं और इसके लिए कई देश कोशिश भी कर रहे हैं, जिसमें इंडिया और चाइना दोनों शामिल हैं। तो आपको ये लेक्चर कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ सकते हैं। UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो देश के टॉप एजुकेटर्स Unacademy प्लेटफॉर्म पर पढ़ाते हैं और अगर आपको इनसे पढ़ना है तो आपको एक सब्सक्रिप्शन लेना होगा और सब सभी सब्सक्रिप्शन पर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। इस वक्त हमारे 18 मंथ्स के जो सब्सक्रिप्शन हैं उनमें बहुत ज़बरदस्त डिस्काउंट चल रहा है। तो आप अगर जीएस का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वो आपको फिफ्टी थाउजेंड कॉस्ट करेगा। अट्ठारह महीने मेन्स तक की आप तैयारी कर सकते हैं। तो जो आपका एक एग्जाम साइकिल होता है उससे और आगे तक आप पढ़ाई कर पाएंगे। You can take part in all the plus courses. ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस फ़ोन नंबर पर कॉल कीजिए और कहिए कि महिपाल सर का वीडियो देखकर मैं कॉल कर रहा हूँ, तो वो आपको सारी जानकारी बता देंगे। Every week we start new batches. तो पंद्रह दिसंबर से हिंदी मीडियम का नया बैच स्टार्ट हो रहा है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। सी सैट की तैयारी के लिए भी कुछ अलग से बैचेस हम लॉन्च कर रहे हैं, इनको भी आप अवेल कर सकते हैं। सभी कोर्सेज हमारे UPSC के ईएमआई पर अवेलेबल हैं और अभी ऑप्शनल कार्निवल भी चल रहा है जिसमें आपको ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शन काफ़ी कम प्राइसेस पे मिल जाएंगे। UPSC CSE की टेस्ट सीरीज भी हमने स्टार्ट करी है, you can avail that as well. Ultra combat आ रहा है अट्ठारह दिसंबर को, इसमें ज़रूर हिस्सा लीजिए। अट्रैक्टिव गिफ्ट्स हैं, मैकबुक एयर, आईपैड, सैमसंग के मोबाइल जैसे प्राइसेस आप जीत सकते हैं। Last mile program is for interview guidance, इसमें भी ज़रूर हिस्सा लीजिए। Thank you so much, have a great day.